दोस्तों, हम लोग कई बार दूसरों से सुनते हैं कि ये जो पॉलिटिकल पार्टी है वो वामपंथी है या दक्षिणपंथी है या फिर ये पॉलिटिकल पार्टी लेफ्टिस्ट है या राइटिस्ट है। तो दूसरों से हमने कई बार इस तरीके के वर्ड सुने हैं और तब हमारे दिमाग में आता है या फिर हम सोचने लगते हैं कि इसका क्या मतलब होता है। तो चलिए सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये शब्द आए कहाँ से। तो वामपंथ और दक्षिणपंथ जो शब्द हैं वो फ्रांस की क्रांति से निकली दो विचारधाराएं हैं और यहीं से यानी फ्रांस की क्रांति से वामपंथ और दक्षिणपंथ जैसे शब्द बने। तो देखो हुआ क्या था कि फ्रांसीसी क्रांति के समय यानी 1789 के टाइम पर दाएं और बाएं शब्दों का प्रचलन बहुत तेजी से हुआ। एक्चुअली उस टाइम पर फ्रांस में एक पुरानी संसद थी जिसका नाम था एस्ताद जनरल। अब उसमें बैठने का जो पैटर्न था, जो आधार था, उस आधार पर वामपंथी और दक्षिणपंथी को फ्रांसीसी क्रांति के दौरान पेश किया गया था। अब इसमें बाएं और बैठने वाले जो सदस्य थे उन्होंने फ्रांसीसी क्रांति का समर्थन किया, जबकि दाएं और बैठने वाले लोगों ने रूढ़िवादी संगठनों का समर्थन किया। मतलब ये कि जब 1789 में फ्रांसीसी क्रांति के दौरान जब दोबारा संविधान बनाने की बात हुई, तब नेशनल असेंबली के जो सदस्य थे वो राष्ट्रपति के दाईं ओर प्राचीन शासन के समर्थक और बाईं ओर क्रांति के समर्थक में बट गए। लेकिन अगर देखा जाए तो ये सिर्फ एक सिटिंग अरेंजमेंट था जिसका आगे जाकर कोई सेंस नहीं निकला। हाँ, लेकिन ये जरूर हुआ कि प्रतीकात्मक रूप से दक्षिणपंथी जो थे वो अमीर और वामपंथी कॉमन मैन यानी मजदूरों के रूप में जाने गए। और फिर आगे जाकर बहुत सी ऐसी सिचुएशंस बनी जैसे फ्रांस में जो पॉलिटिकल पार्टीज थी वो खुद को राजा के या राजतंत्र के पक्ष में या विपक्ष में पेश करने लगी और इस तरह धीरे-धीरे ये तय होता गया कि ये राइटिस्ट है मतलब मोनार्की को या राजतंत्र को सपोर्ट करते हैं और ये लेफ्टिस्ट हैं जो राजतंत्र को सपोर्ट नहीं करते यानी राजतंत्र को खत्म करने की बात करते हैं। मतलब आगे चलकर ये विचारधारा इतनी ज्यादा प्रचलित हो गई थी कि जिसकी वजह से ये दिखने लगा था कि वामपंथी कौन है और दक्षिणपंथी कौन है। और फिर धीरे-धीरे इन शब्दों का प्रयोग भारत में भी होने लगा। अब देखो भारत में जो इन शब्दों का प्रयोग होता है वो आजकल कुछ नए तरीके से होता है, क्योंकि हम इसे अगर बेसिकली समझने की कोशिश करें तो जो साम्यवादी या मार्क्सवादी विचारधारा है, इस विचारधाराओं के जो समर्थक हैं उन्हें हम वामपंथी विचारधारा के नाम से जानते हैं और जो लोग साम्यवादी मार्क्सवादी विचारधारा के फेवर में नहीं हैं उन्हें हम दक्षिणपंथी के रूप में जानते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि वामपंथी और दक्षिणपंथी कौन होते हैं, उनकी पहचान क्या होती है। तो देखो वामपंथी जो विचारधारा होती है ना वो बदलाव की बात करती है। वामपंथी जो विचारधारा है वो समानता, समाजवाद और शासन में सरकार की ज्यादा भागीदारी चाहती है। जैसे वामपंथी विचारधारा का मानना है कि व्यापार पर अधिक नियम हो और अमीरों पर ज्यादा कर। मतलब वामपंथी शासन में, समाज में, आर्थिक व्यवस्था में ज्यादा से ज्यादा सरकार की भूमिका चाहता है। वो कहता है कि इन सब में सरकार का पूरी तरह से हस्तक्षेप होना चाहिए, व्यापार पर कठोर नियम तो अमीरों पर ज्यादा कर होना चाहिए और धर्म और सरकार में किसी भी तरीके का जुड़ाव नहीं होना चाहिए, क्योंकि वामपंथी मानते हैं कि सरकार धर्म का समर्थन नहीं कर सकती और ना ही धर्म का विरोध कर सकती है।
वो धर्म के प्रति हमेशा उदासीन रहेगी। अब बात करते हैं दक्षिणपंथी की। दोस्तों, दक्षिणपंथी के जो लोग होते हैं वो रूढ़िवादी होते हैं और धर्म को ज्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं। सामाजिक परिवेश में हमेशा ये लोग यही चाहते हैं कि सदियों से जो सोच चली आ रही है वैसे ही चलती रहे, लेकिन ये लोग आर्थिक रूप से उदारवादी होते हैं, यानी ये सामाजिक और राजनीतिक संरचना में किसी भी तरीके का कोई भी बदलाव नहीं चाहते, लेकिन आर्थिक रूप में ये उदारवादी रहना चाहते हैं। अब देखो, एक तरफ जहाँ वामपंथी आर्थिक रूप में सरकार का पूरी तरह से हस्तक्षेप चाहते हैं, वहीं दक्षिणपंथी आर्थिक नीतियों पर छूट चाहता है, क्योंकि दक्षिणपंथी के जो लोग हैं वो राष्ट्रवाद जैसी विचारधारा का प्रचार प्रसार करते हैं, लोगों की व्यक्तिगत स्वतंत्रता पर जोर देते हैं, ये धर्म, परंपरा और रूढ़िवाद का समर्थन करते हैं, ये अर्थव्यवस्था में सरकार का कम से कम हस्तक्षेप चाहते हैं और इसके साथ ही कम से कम कर होना चाहिए। ये कठोर दंड के साथ साथ मृत्युदंड पर भी यकीन करते हैं। ये जो लोग हैं ये आप्रवासन भी होते हैं, क्योंकि ये लोग चाहते हैं कि जिस जगह हम रह रहे हैं ना वहाँ कोई ना हो। तो अब आपके समझ में आ गया होगा कि राजनीति में बाएं और दाएं दोनों पक्षों के बीच में कई अंतर होते हैं, लेकिन ये दो शब्द बहुत सारे विषयों को एक सरल भाषा में बदल देते हैं। जैसे ये वामपंथी है और ये दक्षिणपंथी है। देखा जाए तो ये बहुत ही चुनौतीपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि जहां एक पक्ष बहुत ज्यादा उदार है तो दूसरा पक्ष ज्यादा रूढ़िवादी है। जैसे स्वास्थ्य देखभाल, आवास, शिक्षा, आर्थिक नीतियां, गर्भपात, समलैंगिक अधिकार, मतदाता पहचान कानून और मूल मान्यताओं जैसे दूसरे कारकों के आधार पर दोनों पक्ष बिल्कुल अलग अलग हैं, क्योंकि जहां वामपंथ भाईचारे, सुधार और समानता पर जोर देता है, वहीं राष्ट्रवाद, नियंत्रण व्यवस्था और रीति रिवाज के विचार राजनीति में दक्षिण पंथ का संकेत देते हैं। मतलब वामपंथी प्रगतिशील होते हैं, वो समानता की बात करते हैं कि उच्च और निम्न वर्ग को समानता की दृष्टि से देखा जाए। मतलब जो नियम या कानून निम्न वर्ग के लिए होते हैं वही नियम और कानून उच्च वर्ग के लिए भी होने चाहिए। ये जहां गर्भपात का विरोधी है वहीं समलैंगिक विवाह का समर्थन करता है और मौत की सजा यानी मृत्युदंड का भी विरोध करता है। तो वामपंथी क्या है? प्रगतिशील है, वो बदलाव की बात करता है। वहीं दक्षिणपंथी रूढ़िवादी होते हैं और धर्म को महत्व देते हैं और समाज में सदियों से चली आ रही परंपराओं और सोच को बदलना नहीं चाहते, और ये लोग बहुत ज्यादा राष्ट्रवादी होते हैं। तो अब आपके समझ में आ गया होगा कि वामपंथी और दक्षिणपंथी कौन होते हैं।